नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का अपने the knowledge 24 YouTube channel पर। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपना DSSSB में जो सफाई कर्मचारी की वैकेंसी आई है उसको कैसे अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को भी लाइक कर लें। दोस्तों, अपने फॉर्म को फिल करने के लिए आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप में गूगल ओपन करना है और उसमें सर्च करना है सरकारी रिजल्ट। जैसे ही सर्च करोगे तो आप इस वाली वेबसाइट पर आ जाओगे। आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा DSSSB vacancy post और अप्लाई ऑनलाइन। आपको इसी पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने ऐसा पेज ओपन होकर आ जाएगा। आपको यहाँ लिखा हुआ मिल जाएगा दिल्ली कोर्ट सफाई कर्मचारी। आपको यहाँ क्लिक here पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको नीचे की तरफ आ जाना है और यहाँ आपको मिल जाएगा अप्लाई ऑनलाइन। आपको यहाँ क्लिक here पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ आपको अपना एक रजिस्ट्रेशन करना होगा। क्लिक टू न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ आपको अपना नाम फिल करना है और यहाँ आपको अपने नाम को रीटाइप कर लेना है। इसके बाद यहाँ आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है इस कैलेंडर से और यहाँ आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को भी रीटाइप कर लेना है। इसके बाद यहाँ आपको अपना टेंथ का रोल नंबर फिल करना है और यहाँ आपको अपने टेंथ का रोल नंबर को भी रीटाइप कर लेना है। इसके बाद यहाँ आपको अपनी टेंथ की पासिंग ईयर बतानी है और यहाँ उसको भी रीटाइप कर लेना है। इसके बाद यहाँ आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है और जेंडर को भी कंफर्म कर देना है। इसके बाद यहाँ आपको अपनी नेशनलिटी सेलेक्ट करनी है। इसके बाद यहाँ आपको अपने फादर्स का नाम फिल कर लेना है और यहाँ उनको भी रीटाइप कर लेना है। इसके बाद यहाँ आपको अपनी मदर का नाम फिल करना है और उस नाम को भी यहाँ रीटाइप कर लेना है। इसके बाद यहाँ आपको अपने मोबाइल नंबर फिल करना है और यहाँ आपको अपने मोबाइल नंबर को भी कंफर्म कर देना है। इसके बाद यहाँ आपको अपने जीमेल आईडी फिल करनी है और जीमेल आईडी को भी यहाँ रीटाइप कर लेना है। आपकी जीमेल आईडी और मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, उसको यहाँ पर फिल कर लेना है। उसके बाद यहाँ आपको अपना आधार कार्ड नंबर फिल करना है। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आप यहाँ नो पर क्लिक करेंगे। यहाँ आप अपना कोई भी एक डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ आपको उस डॉक्यूमेंट का नंबर फिल करना है और यहाँ उस नंबर को कंफर्म कर देना है। इसके बाद यहाँ आपको अपना नाम फिल करना है जो आपके डॉक्यूमेंट पर है और यहाँ उस नाम को कंफर्म कर देना है। इसके बाद यहाँ आपको अपना डॉक्यूमेंट अपलोड कर देना है। अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आप यहाँ यस पर क्लिक करेंगे और यहाँ अपने आधार कार्ड नंबर फिल कर देना है और यहाँ उस नंबर को भी कंफर्म कर देना है। इसके बाद यहाँ आपको अपना नाम फिल करना है जो आपके आधार कार्ड पर है और यहाँ उस नाम को कंफर्म कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ एक पासवर्ड बनाना होगा, जैसे मैंने नीचे दिया हुआ है ऐसे ही आप अपना एक पासवर्ड बना सकते हैं। इसके बाद यहाँ आपको अपने पासवर्ड को कंफर्म कर देना है। इसके बाद यहाँ आपको इस वाले बॉक्स पर क्लिक करना है और प्रीव्यू पर क्लिक कर देना है। आपके सामने आपका प्रीव्यू आ जाएगा, आप इसको अच्छे से चेक कर सकते हैं।
इसके बाद आपको इस वाले बॉक्स पर क्लिक करना है और सबमिट पर क्लिक कर देना है। आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। आपको होम पेज पर आ जाना है और यहाँ आपको क्लिक टू सिंग इन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है और यहाँ आपको अपना टेंथ का रोल नंबर फिल कर लेना है और यहाँ आपको अपनी पासिंग ईयर बतानी है और यहाँ आपने जो अपना पासवर्ड बनाया है उसको भी फिल कर देना है और इस कैप्चे को भरकर सिंग इन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका सामने एक ऐसा पेज ओपन होगा। आपको यहाँ अप्लाई फॉर न्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ आपको नीचे की तरफ आ जाना है। यहाँ आपको मिल जाएगा सफाई कर्मचारी, आपको अप्लाई नाउ पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ आपको बताना है कि आप मैरिड हैं या अनमैरिड हैं। इसके बाद यहाँ आपको अपना एड्रेस फिल करना है और यहाँ आपको अपना पिन कोड फिल कर लेना है। अगर आपका परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप इस वाले बॉक्स पर क्लिक करेंगे, परमानेंट एड्रेस सेम हो जाएगा। इसके बाद यहाँ आपको अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। अगर आप एससी से हैं तो आप एससी सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ आपको अपना एससी का सर्टिफिकेट नंबर फिल करना होगा और यहाँ आपको अपने सर्टिफिकेट की इशू डेट बतानी होगी। इसके बाद यहाँ आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है और यहाँ आपको बताना है कि आपका सर्टिफिकेट किसने इशू किया। इसके बाद यहाँ आपको इस वाले बॉक्स पर क्लिक करना है और सेव नेक्स्ट कर देना है। इसके बाद यहाँ आपको अपना फ़ोटो अपलोड करना है और यहाँ आपको अपना सिग्नेचर अपलोड करना होगा और यहाँ आपको अपना लेफ्ट थंब का इम्प्रेशन अपलोड करना है और यहाँ आपको अपना राइट थंब का इम्प्रेशन अपलोड करना है। जब सारे डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाएं तो आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको इस इस बॉक्स पर क्लिक करना है और यहाँ आपको अपनी टेंथ की डिटेल फिल करनी होगी। यहाँ आपको क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करनी है, यहाँ आपको परसेंटेज फिल करनी है और यहाँ आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ आपको बोर्ड सेलेक्ट करना है। अगर आपका इनमें बोर्ड नहीं है तो आप अदर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ आपको अपने बोर्ड का नाम फिल करना है। इसके बाद यहाँ आपको अपनी पासिंग ईयर बतानी है। इसके बाद यहाँ आपको इंसर्ट पर क्लिक कर देना है, आपकी डिटेल्स ऐड हो जाएंगी। आपको यहाँ से इसको सेव कर लेना है, आपका डेटा सेव हो जाएगा। ओके पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने आपका प्रीव्यू आ जाएगा। आपको नीचे आना है और इस बॉक्स पर क्लिक कर देना है और इस वाले बॉक्स पर भी क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको सबमिट फाइनल एप्लीकेशन पर क्लिक कर देना है। आपका एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ से आप अपना प्रिंट निकाल सकते हैं। यहाँ आपको प्रिंट एप्लीकेशन पर क्लिक करना है। आप यहाँ जिस एप्लीकेशन का प्रिंट निकालना चाहते हैं उस पर क्लिक करेंगे और प्रिंट एप्लीकेशन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपके सामने आपका प्रिंट आ जाएगा। यहाँ आपको यहाँ प्रिंट दिस पेज पर क्लिक कर देना है और आपका प्रिंट निकल जाएगा।